रविवार के दिन ये बारह काम करने से बचना चाहिए। दोस्तों, आप जानते हैं कि सूर्य की कृपा से जीवन में सुख संपत्ति का आगमन होता है। डॉट साथ ही जीवन की सभी परेशानियां दूर हो जाती हैं। रविवार का दिन भगवान सूर्य को समर्पित होता है। इस दिन भगवान सूर्य की उपासना की जाती है। ऐसा माना जाता है कि भगवान सूर्य, जिन्हें भास्कर के नाम से भी जाना जाता है, कि पूजा करने से जीवन में खुशहाली आती है। jyotish में सूर्य देव को ग्रहों का राजा कहा जाता है। सूर्य देव की कृपा से व्यक्ति जीवन में खूब तरक्की करता है। सूर्य देव की कृपा से व्यक्ति हमेशा निरोग रहता है। कुंडली में सूर्य मजबूत हो तो जीवन में सुख, संपत्ति और यश की प्राप्ति होती है। रविवार के दिन कुछ खास चीजों का दान करने से सूर्यदेव प्रसन्न होते हैं और सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं। वहीं कहीं ऐसे भी कार्य हैं जिन्हें रविवार के दिन नहीं करना चाहिए। माना जाता है कि रविवार के दिन यह कार्य करने वाले व्यक्ति को भारी नुकसान उठाना पड़ता है। आइए जानते हैं कि वह कि कौन से ऐसे काम है जिन रविवार के दिन नहीं करना चाहिए। प्रिय मित्रों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से अनुरोध है कि अगर आप लोग भी चाहते हैं कि भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आप लोगों पर बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल नोटिफिकेशन अवश्य दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। रविवार के दिन भूल से भी ना करें यह काम। एक, रविवार के दिन पश्चिम की तरफ यात्रा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि इस दिन पश्चिम दिशा की तरफ दिशाशूल माना जाता है, इसलिए रविवार के दिन पश्चिम की तरफ यात्रा नहीं करें। वहीं अगर किसी मजबूरी में यात्रा करनी पड़ जाए तो रविवार को दलिया, घी या पान खाकर पहले पांच कदम पीछे चलकर पूर्व दिशा में जाएं। दो, तुलसी का पौधा जगत के पालनहार भगवान विष्णु जी को बेहद प्रिय है। मान्यता के अनुसार रविवार और एकादशी तिथि के दिन तुलसी के पत्तों को नहीं तोड़ना चाहिए, क्योंकि रविवार और एकादशी का दिन भगवान विष्णु को समर्पित है। तीन, रविवार के दिन भूल से भी तांबे से बनी हुई चीजें या सूर्य देवता से संबंधित चीजों को नहीं बेचना चाहिए। इससे कुंडली में सूर्य देव की स्थिति कमजोर होती है और जीवन में तमाम तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। चार, रविवार के दिन नमक भी नहीं खाना चाहिए, वह भी खासकर सूर्यास्त के बाद। ऐसी मान्यता है कि रविवार के दिन नमक खाने से स्वास्थ्य पर बुरा असर पड़ता है और व्यक्ति के हर कार्य में बाधा भी आती है।
पांच हिंदू शास्त्रों में रविवार के दिन मांस और मदिरा के सेवन को भी निषेध माना गया है। इस दिन शनि से संबंधित सभी पदार्थों का सेवन निषेध है। छह रविवार का दिन छुट्टी का होने के कारण कई लोग दाढ़ी बनाने, बाल कटवाने जैसे कार्य इसी दिन करते हैं। लेकिन jyotish Shastra के अनुसार रविवार के दिन बाल कटवाने से कुंडली में सूर्य ग्रह कमजोर होता है, जो जीवन में दरिद्रता का कारण बनता है। सात jyotish अनुसार रविवार के दिन नीले, काले, कत्थई, ग्रे यानी डार्क कलर के कपड़े पहनने से बचना चाहिए, क्योंकि काला कलर शनिदेव का रंग माना जाता है और सूर्य देव का शनि के साथ शत्रुता का भाव विद्यमान है, इसलिए इन रंगों के कपड़े पहनने से बचना चाहिए। आठ रविवार को कभी भी सूर्य उदय के बाद ना उठे। वैसे तो हमेशा सूर्योदय से पहले ही उठाना चाहिए, लेकिन अगर आप बाकी दिनों में सुबह जल्दी नहीं उठ पाते हैं तो रविवार को तो जरूर उठे। इस दिन देरी से उठने के कारण कुंडली में सूर्य कमजोर होता है और पूरा दिन भारी भारी सा रहता है। इसके अलावा थकान के बावजूद भी रविवार के दिन शाम को ना सोएं। इस दिन शाम को सोने से धन की हानि होती है। नौ यदि आप घर का निर्माण कर रहे हैं तो घर के निर्माण की चीज भी रविवार को ना खरीदे। इससे काम में देरी होती है, अड़चन आती है। दस रविवार के दिन हार्डवेयर खरीदने से बचना चाहिए है। मान्यता है कि ऐसा करने से धन की हानि होती है। ग्यारह इस दिन किसी गरीब, माता-पिता आदि का अपमान भूल कर भी करें। आपकी ये एक गलती आपके सभी अच्छे कामों पर भारी पड़ सकती है। बारह रविवार के दिन खिचड़ी खाना शास्त्रानुकूल नहीं माना गया है। खास तौर पर काली उड़द की दाल की बनी खिचड़ी को रविवार के दिन भूल कर भी खाना चाहिए, क्योंकि यह शनि से संबंधित भोजन है और jyotish Shastra के मुताबिक रविवार के दिन शनि से संबंधित चीजों का सेवन करना वर्जित माना गया है। इसके साथ ही आपको बता दें कि इस दिन न ही तेल का सेवन करना चाहिए और न तेल से शरीर की मालिश नहीं करनी चाहिए। अगर रविवार के दिन तेल से मालिश करते हैं तो इससे आपका सूर्य कमजोर होता है। इसके अलावा jyotish Shastra की माने तो रविवार के दिन अदरक का सेवन करना भी अशुभ माना गया है। इस दिन अदरक का सेवन करने से जीवन में कंगाली छाने लगती है। रविवार के दिन जरूर करें ये काम। एक रविवार के दिन सूर्योदय से पहले उठकर स्नान करना चाहिए और साफ स्वच्छ कपड़े पहनने चाहिए। रविवार का दिन सूर्य देव को समर्पित है, इसलिए इस दिन सूर्य देवता को अर्घ्य जरूर दें। सूर्य को अर्घ्य देते हुए ओम सूर्याय नमः, ओम वासुदेवाय नमः, ओम आदित्य नमः मंत्र का उच्चारण करें। इस मंत्र के जाप से सूर्य देव जल्द प्रसन्न होते हैं और सुख संपत्ति का आशीर्वाद देते हैं।
दो, रविवार के दिन घी का दीपक जलाना फलदायी होता है। इस दिन घर के बाहरी दरवाजे के दोनों तरफ देसी घी का दीपक जलाना चाहिए। माना जाता है रविवार को घी का दीपक जलाने से सूर्य देव के साथ साथ मां लक्ष्मी भी प्रसन्न होती हैं। अगर आपके हाथ में पैसा नहीं टिकता है तो यह उपाय जरूर करें। तीन, रविवार के दिन जब भी घर से बाहर निकलें तो माथे पर चंदन का तिलक लगाकर ही निकलें। माना जाता है कि ऐसा करने से हर काम में सफलता मिलती है। आप जिस भी काम का संकल्प लेकर बाहर जाएंगे वो जरूर पूरा होगा। चार, रविवार के दिन लाल रंग का कपड़ा पहनना भी बहुत शुभ माना जाता है, इसलिए इस दिन लाल रंग के कपड़े पहनकर ही सूर्य देव की पूजा करें। इस दिन सूर्य देवता को प्रसन्न करने के लिए गुड़, दूध, चावल और कपड़े का दान करना चाहिए। इससे हर काम बिना किसी अड़चन के पूरा हो जाता है। पांच, रविवार के दिन बहते हुए जल में गुड़ और चावल को मिश्रित करके प्रवाहित करना शुभ माना जाता है। jyotish Shastra के अनुसार ऐसा करने से सूर्य देव की कृपा बरसती है और सारे रुके हुए काम पूरे होते हैं। छह, घर में पैसों का आवागमन बढ़ाने के लिए इस दिन सूर्य देव के साथ साथ माता लक्ष्मी की भी उपासना करनी चाहिए। रविवार के दिन महालक्ष्मी मंत्र का जाप करने वो शीघ्र प्रसन्न होती हैं और घर में विराजती हैं। सात, रविवार के दिन झाड़ू खरीदना काफी शुभ माना जाता है, इसलिए रविवार के दिन तीन झाड़ू खरीद कर लाएं और अगले दिन यानी सोमवार को अपने आसपास के मंदिर में जाकर झाड़ू का दान करें। आठ, यदि आपकी कोई मनोकामना है तो रविवार के दिन बरगद के पेड़ से टूटा हुआ कोई पत्ता लेकर आएं, फिर इस पत्ते पर अपनी मनोकामना लिखकर बहते जल में प्रवाहित कर दें। नौ, रविवार के दिन पीपल की भी पूजा की जाती है और इससे भगवान प्रसन्न होते हैं, इसलिए रविवार के दिन शाम को आटे से एक चौमुखा यानी चार मुख वाला दीपक बनाएं और फिर उसे पीपल के पेड़ के नीचे जलाकर रख दें। इससे जीवन में सुख, शांति, समृद्धि और यश की प्राप्ति होती है। दस, रविवार के दिन किया जाने वाला एक सरल उपाय यह भी है कि रात को सोते वक्त अपने सिरहाने पर दूध का गिलास रखकर सोएं और सुबह उठकर इस दूध को बबूल के पेड़ की जल में डाल लें। ग्यारह, वहीं यदि आपकी कुंडली में सूर्य कमजोर हो तो आपको रविवार के दिन मछलियों को आटे की गोलियां बनाकर खिलानी चाहिए। ऐसा करने से कुंडली में सूर्य की स्थिति अच्छी होती है।
साथ ही सूर्य देव की कृपा से जातक के जीवन में आ रही तमाम तरह की परेशानियां दूर हो जाती हैं। इसके अलावा रविवार के दिन आपको अपनी घर के किसी महिला से आशीर्वाद के रूप में एक मुट्ठी चावल प्राप्त करने चाहिए और उन्हें एक पोटली में बांधकर अपने पास संभाल कर रखना चाहिए। इस उपाय को करने से काम को लेकर आपकी घबराहट या टेंशन दूर हो जाएगी। बारह, अगर कुछ दिनों से आपके जीवन साथी के चेहरे की हंसी कहीं गायब हो गई है, वो हर पल कुछ सोचते रहते हैं, तो रविवार को आपको भगवान शिव की विधि पूर्वक पूजा करनी चाहिए। साथ ही भगवान से जीवन साथी के सफलता के लिए प्रार्थना करना चाहिए। साथ ही भगवान शिव के इस मंत्र का ग्यारह बार जप करना चाहिए। मंत्र है नमः शिवाय। इसके अलावा अगर आपके जीवन साथी और आपकी माता की आपस में बिल्कुल नहीं बनती तो उनके बीच रिश्ते को बेहतर बनाए रखने के लिए दोनों लोगों के कपड़ों में से एक एक धागा निकालकर उन धागों को आपस में बांध दें और अपने मंदिर में रख दें। साथ ही घी का एक दीपक भी जलाएं और हाथ जोड़कर दोनों के अच्छे रिश्ते के लिए प्रार्थना करें। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी जरूर लिखें। भगवान आप सब पर कृपा बनाए रखें। जय श्री कृष्णा दोस्तों।